बनारस हिंदू विश्वडाले मामले पर मुख्यमंत्री योगी आदित तनात ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने चात्राओं के साथ वी घटना पर दोश्यों के खिराप कड़ी कारवाई करते हुए ये कहा किसी भी परकार की कोई कारवाई प्रदास्त नहीं की जाएगी और उनको मैं कहूंगा कि विजिया दस्मी के बाद जब उनका विश्वविद्याले खुलेगा वो आराम से आएं अपने पठन-पाठन के कारे में लगें विश्वविद्याले प्रशासन से भी हम लोगों ने कहा कि उन छात्रों के साथ संबाद बना करके जो विश्वविधा हो सकती आप लोगों को देना चाहिए राज्य सरकार के स्तर पर जिसी प्रकार के सयोग के आऊ सकता पड़ी कि राज्य सरकार उसके लिए हमेशा तयार है तत्पर है इसके लावा जो असामाजिक तत्तों थे सभी विश्ववित द्यालेयों और महाविद द्यालेयों को इस बात को देखना चाहिए कि किसी भी प्रकार के सामाजिक तत्तों चात्रों या चात्रा की आड़ में उन संस्थाओं में जाकर के अभी वस्थान पैदा करने पाएं इसको अवस्षे देखें अपने विश्वविद्यालियों में या महविद्यालियों में एक बहतर संबाद बना करके उनकी समस्थाओं का समाधान करें पत्रकारों और छात्राओं के साथ अगर मार्ट पीट की जो बात सामने आई है उसमें जो दोसी प्रात्मी क्रूप से दोसी जो पहले रिपोर्ट में आये हैं उसमें उनके खलाब कारवाई हो चुकी है और मैस्टेरियल जांस की बात जो भी निसकर साएंगे किसी भी दोसी क हम लोग बक्सेंगे नहीं तो वहीं अपनी सरकार का बचाओ करते हुए लड़कियों पर लाठी चार्ज की घटना पर सियम योगी ने ये कहा सामने आई है जो बात सामने आई है इसके लिए एक एडिशनल सिटीवन स्टेट एक डिप्टी एसपी और एक सेचो के खलाब तातकाली क्रूप से कारवाई पहले ही किजा चुकी है तो वहीं सीयम योगी आदित तिनात ने इस मामले पर हो रही राजनीती कोले का विरोधियों को भी जम कर निशाने पर लिया देखे विपख्स के पास बिपख्स मुत्ताविहीन है ये दुर्भाग्या है कि विकास के हर कारे पर प्रदार डालने के लिए विकास की योजनाओं को केंदर सरकार और प्रदेश सरकार की विकास की योजनाओं को डैलूट करने के लिए ये लोग अनावस्यक रूप से छोटे-छोटे मुद्दों को तूल दे करके आगजनी तोड़ फोड़ पर उतारू हो चुके हैं बताते चले आप को की बीती 21 सितंबर को बियच्यू की तीन चात्राओं के साथ छेड़ खानी हुई थी इसी मामले को लेकर चात्र चात्राओं ने विश्य विदाले के कुलपती के आवास का घिराओ किया जहां पर पुलस कर्मियों ने उन पर लाठी चार्ज किया जिसमें घायल हो गई थी एस्पिया नाइन न्यूज के लिए गोरकपुर से रवींद चौधरी की रिपोर्ट